दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के टेस्ट सीरीज में हम सॉल्व करेंगे सामान्य अध्ययन यानी जनरल स्टडीज के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास सेट। ये प्रश्न यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ अन्य परीक्षाओं जैसे Bihar PCS, MP PCS, Rajasthan PCS के साथ साथ आरओ एआरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का टेस्ट संख्या 27। पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित है। देखिए, मुगल बादशाह बहादुर शाह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि इसका पूर्व नाम मुअज्जम था। दूसरा है कि बहादुर शाह का उपनाम शाहे खबर था। और तीसरा है कि उत्तराधिकार के युद्ध में गुरु गोविंद सिंह ने इसका साथ दिया था। चौथा कथन है कि इसके शासनकाल में लाल कुमारी नामक वेश्या का प्रशासन में हस्तक्षेप बढ़ गया था। तो दोस्तों इसमें देखिए कि बहादुर, बहादुर शाह के संबंध में जो सही कथन है वो है कि इसका पूर्व नाम मुअज्जम था, आप जानते हैं। बहादुर शाह का उपनाम शाह खबर था और उत्तराधिकार के युद्ध में गुरु गोविंद सिंह ने इसका साथ दिया था। उपर्युक्त में से कौन सा सही कथन है आपको बताना है। तो देखिए 1 2 3 आपके सही कथन हैं। कथन 4 जो है कि इसके शासनकाल में लाल कुमारी नामक वेश्या का प्रशासन में हस्तक्षेप बढ़ा था, ये आपका सही कथन नहीं है। इसका कारण ये है कि लाल कुमारी नामक वेश्या द्वारा प्रशासन में हस्तक्षेप की अनुमति किसके समय में, जहांदार शाह के समयकाल में मिली थी। इसलिए दोस्तों कथन 4 के अलावा तीनों कथन सही हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, हिंद यवन शासकों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, पहला कथन है कि डेमेट्रियस वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक एंटियालकीड्स था। ये कथन एक है, ये आपका दोस्तों सही कथन नहीं है। दूसरा है कि हेलियोडोरस एंटियाक्लीट्स का राजदूत था, ये सही है। और तीसरा है कि कालिदास ने यवनों के आक्रमण का उल्लेख किया है। तो इसमें से आपसे पूछा गया है कौन से कथन सही हैं, तो कथन 2 और 3 आपके सही हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों डेमेट्रियस वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक देखिए एंटियाक्लीट्स नहीं, एंटियालकीट्स नहीं बल्कि कौन था, ये मिनांडर था। याद रखिएगा डेमेट्रियस वंश का सबसे शक्तिशाली या सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक मिनांडर था और एंटियालकीट्स यूक्रेटाइज वंश का शासक था। एंटियालकीट्स के राजदूत हेलियोडोरस ने ही बेसनगर में गरुड़ ध्वज की स्थापना की थी और आप जानते हैं कि पतंजलि और कालिदास ने यवनों के आक्रमण का उल्लेख किया है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, दो और तीन कथन सही हैं। पहला कथन कि डेमेट्रियस वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक एंटियालकीट्स था, ये गलत है। दोस्तों एंटियालकीट्स ये यूक्रेटाइडीज वंश का शासक था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, असत्य कथन का चयन कीजिए। इसमें आपको गलत कथन बताना है कि कौन सा गलत कथन है। देखिए, उत्तरी गोलार्ध में स्थल की अधिकता के कारण महासागरों का तापक्रम दक्षिणी गोलार्ध की अपेक्षा अधिक रहता है, ये आपका सही कथन है। देखिए, और इसके अलावा दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाएं अक्षांशों के समानांतर पाई जाती हैं, सही है। हेलोक्लाइन किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को प्रदर्शित करता है, तो ये आपका सही नहीं है, गलत है। और चौथा है कि कार्ल्सबर्ग कटक भारत और अफ्रीका के मध्य पाया जाता है। तो दोस्तों इसमें तीन कथन सही हैं, लेकिन गलत कथन हेलोक्लाइन किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाता है, तो ये सही नहीं है, क्योंकि हेलोक्लाइन किसी जल निकाय में लवण प्रवणता को, यानी जो उसका साल्टनेस है, सॉलिडिटी है, उसको दर्शाता है, न कि घनत्व प्रवणता को। और घनत्व प्रवणता का सूचक पिक्नोक्लाइन होता है, लवण प्रवणता का सूचक हेलोक्लाइन होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से इंडोनेशिया का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो ये है जावा द्वीप। दोस्तों जावा द्वीप जो है ये सबसे छोटा द्वीप है। बोर्नियो इंडोनेशिया का सबसे बड़ा द्वीप है, जबकि जावा में सर्वाधिक जनघनत्व पाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित झीलों में कौन सी झील तंजानिया और युगांडा की सीमा बनाती है? तो आप जानते भी होंगे, विक्टोरिया झील तंजानिया और युगांडा की सीमा बनाती है। विक्टोरिया झील अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। ये सुपीरियर झील के बाद ताज़े पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है। तंजानिया और युगांडा की सीमा पर ये स्थित है और इन दोनों देशों के अतिरिक्त दोस्तों केन्या की सीमा भी विक्टोरिया झील से लगती है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से किस क्रम की चट्टानों का प्रयोग सांची के स्तूप निर्माण में किया गया है? ऑप्शन है गोंडवाना क्रम, विंध्य क्रम, कुडप्पा क्रम या दक्कन ट्रैप। तो सही उत्तर है विंध्य क्रम। दोस्तों विंध्य क्रम की चट्टानों का उपयोग सांची के स्तूप निर्माण में किया गया है। आप जानते हैं कि सांची के स्तूपों का निर्माण लाल बलुए पत्थर से हुआ है, जो कि विंध्य क्रम की चट्टानों से प्राप्त होता है और ये परतें परत, ये चट्टानें परतदार होती हैं और इनका निर्माण जल निक्षेपों के द्वारा होता है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलन करिए। पर्वत निर्माण का युग और पर्वतों से सुमेलन करना है। प्री कैम्ब्रियन युग, दोस्तों प्री कैम्ब्रियन युग दो है, जो है ये अरावली पर्वत ये है, इससे संबंधित। कैलिडोनियन युग, इससे सही सुमेलित हो जाएगा पूर्वी घाट। हर्सीनियन युग, इसका सुमेलन हो जाएगा सतपुड़ा। और टर्सियरी युग में शिवालिक श्रेणी या शिवालिक पर्वत का निर्माण हुआ है। तो देखिए पर्वत निर्माण का युग और पर्वतों से जब आप सही सुमेलन कराएंगे तो इसमें प्री कैम्ब्रियन में अरावली, कैलिडोनियन युग में पूर्वी घाट, हर्सीनियन में सतपुड़ा और टर्सियरी में शिवालिक का निर्माण हुआ है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा, एक, तीन, दो और चार आपका सही सुमेलन है। इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा को स्वतः जुताई वाली मृदा कहा जाता है? आपको बताना है। लाल, काली, लैटराइट या मरुस्थली मृदा। तो आप जानते हैं काली मृदा, इसको कपासी या चेरनोजम मृदा भी कहा जाता है। इसमें गर्मी के मौसम में स्वतः दरारें पड़ जाती हैं, जिस कारण इसको स्वतः जुताई वाली मृदा कहते हैं और इसकी जल धारण क्षमता सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है, मूंगा रेशम का बृहत्तम उत्पादक राज्य कौन है? बिहार, असम, मणिपुर या फिर कर्नाटक। तो सही उत्तर है दोस्तों मूंगा रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य असम है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। झारखंड टसर रेशम का सर्वाधिक उत्पादन करता है, जबकि कर्नाटक में देश का कच्चा रेशम सबसे अधिक मात्रा में उत्पादन होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, भारत में सहकारी स्वामित्व वाले पहले उर्वरक कारखाने की स्थापना किस राज्य में हुई थी? तो ऑप्शन है राजस्थान, तमिलनाडु, बिहार या उत्तर प्रदेश। तो सही उत्तर बिहार में। बिहार में दोस्तों देखिए सिंदरी नामक स्थान पर, सिंदरी बिहार में है और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले सहकारी स्वामित्व वाले उर्वरक कारखाने की स्थापना की गई थी। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में मद्रास से काटकर एक नए राज्य आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था और दूसरा कथन है कि तत्कालीन नवगठित आंध्र प्रदेश की राजधानी वारंगल थी। तो इसमें से सही कथन का चयन करना है आपको। केवल पहला कथन यानी कथन एक आपका सही है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप देखिए उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था तो उसकी राजधानी कुरनूल थी और उन्नीस सौ छप्पन में आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद बनाई गई थी। तो ये वारंगल नहीं बल्कि कुरनूल थी आंध्र प्रदेश की राजधानी जब इसका नया गठन किया गया था। उन्नीस सौ छप्पन में आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद बनाई गई थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस जनजाति में ताड़ी नृत्य की परंपरा पाई जाती है? आपको बताना है। ऑप्शन है आपके उरांव, संथाल, टोडा या फिर खासी। तो सही उत्तर क्या है? संथाल जनजाति। दोस्तों ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। संथाल जनजाति जो है इसमें दोस्तों देखिए, संथाल जनजाति में आपकी ताड़ी नृत्य की परंपरा पाई जाती है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये देखिए, ताड़ी नृत्य की परंपरा संथाल जनजाति में की जाती है और उरांव जनजाति में जादुर नृत्य किया जाता है। जादुर नृत्य याद रखिएगा उरांव जनजाति में और ताड़ी नृत्य संथाल जनजाति में पाई जाती है। अगले प्रश्न पर आते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। एनटीपीसी परियोजना और उससे संबंधित प्रदेश। देखिए, रिहंद परियोजना एनटीपीसी की उत्तर प्रदेश में है। कोरबा आप जानते हैं छत्तीसगढ़ में है। कहलगांव ये आपका बिहार में स्थित है और तलचर परियोजना एनटीपीसी की ओडिशा में है। तो सही उत्तर हो जाएगा दो एक चार तीन। देखते हैं ऑप्शन दो एक चार तीन, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि देश के उत्तर पश्चिमी भाग में मानसून सबसे बाद में पहुंचता है तथा सबसे पहले वहां से वापस लौट जाता है। दूसरा कथन है कि लौटती हुई मानसून पवनें तमिलनाडु में वर्षा करती हैं। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो सही कथन है केवल दो। देखिए ऑप्शन दो आपका सही कथन है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों लौटती हुई पवनों से तमिलनाडु में वर्षा होती है। ये पवनें बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करती हैं और उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में यहाँ पर वर्षा करती हैं। पहला कथन जो कह रहे हैं कि देश के उत्तर पश्चिमी भाग में मानसून में सबसे बाद में पहुंचता है, तो आप जानते हैं कि देश के उत्तर पश्चिमी भाग में मानसून बाद में नहीं बल्कि क्रम से पहुंचता है और सबसे पहले वहां से वापस लौटता है। ये कथन आपका गलत है। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो दुनिया का सक्रिय, सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी हवाई द्वीप में किलायू ज्वालामुखी है। ये हवाई द्वीप में स्थित है। याद रखिएगा, हवाई द्वीप का किलायू ज्वालामुखी सबसे सक्रिय है और यासुर ज्वालामुखी वनुआतु में है, जो कि विगत लगभग 800 वर्षों से सक्रिय है। तो यासुर ज्वालामुखी वनुआतु में है, ये 800 वर्षों से सक्रिय है। हवाई द्वीप का किलायू ज्वालामुखी सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। अगला प्रश्न है, स्वात घाटी कहाँ पर स्थित है? तो आप जानते हैं स्वात घाटी दोस्तों ये पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में स्थित है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रवाल निम्नलिखित में से किस संघ के जीव हैं? ये देखिए जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न है। पोरीफेरा, एनेलिडा, सिलेंट्रेटा या प्लेटीहेलमिन्थीज किस वर्ग के जीवों में प्रवाल शामिल हैं? तो सही उत्तर है सिलेंट्रेटा। दोस्तों प्रवाल जो हैं संघ सिलेंट्रेटा के जीव हैं, इन्हें महासागरीय वर्षा वन भी कहा जाता है। यहाँ पर जैव विविधता बहुत अधिक होती है और ये मुख्यतः यानी प्रवाल उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन एक है कि लिम्पोपो नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। लिम्पोपो नदी बोत्सवाना और जिम्बाब्वे की प्राकृतिक सीमा बनाती है। और तीसरा कथन है लिम्पोपो नदी हिंद महासागर में गिरती है। तो इसमें से कौन सा कथन सही है? दोस्तों कथन दो और तीन आपके सही हैं, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को नहीं। तो याद रखिएगा लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को नहीं। और इसका उद्गम साउथ अफ्रीका में है। बोत्सवाना और जिम्बाब्वे की प्राकृतिक सीमा बनाते हुए ये नदी हिंद महासागर में गिरती है। तो याद रखिएगा कथन दो और तीन आपके सही हैं। लिम्पोपो नदी ये बोत्सवाना जिम्बाब्वे की प्राकृतिक सीमा बनाती है, हिंद महासागर में गिरती है और ये कर्क रेखा को नहीं बल्कि मकर रेखा को दो बार काटती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। देखिए इसमें स्थानीय पवनें हैं और उनसे संबंधित देश। नॉर्वेस्टर न्यूजीलैंड सही सुमेलित है, विली विली ऑस्ट्रेलिया सही सुमेलित है, बुरान फ्रांस ये आपका सही सुमेलित नहीं है और पैम्पेरो अर्जेंटीना सही सुमेलित है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, बुरान जो है ये फ्रांस से सही सुमेलित नहीं है। बुरान एक स्थानीय पवन है जो कि रूस और मध्य एशिया में चलती है और ये अत्यंत ठंडी हवा है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी एक गर्म जलधारा है? बेंगुला, फॉकलैंड, केनारी या इरमिंगर धारा? तो सही उत्तर है इरमिंगर धारा दोस्तों गर्म जलधारा है, जबकि बेंगुला, केनारी और फॉकलैंड धाराएं ये ठंडी जलधारा की उदाहरण हैं। और दोस्तों ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में इरमिंगर धारा प्रवाहित होती है और उत्तरी अटलांटिक प्रवाह की ही एक शाखा है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? केन, हिंडन, कर्मनाशा और चंबल। तो सही उत्तर है दोस्तों कर्मनाशा नदी। देखिए कर्मनाशा नदी यमुना की सहायक नहीं है बल्कि ये गंगा की सहायक नदी है और ये बिहार की कैमूर श्रेणी से निकलती है, चौसठ के निकट कर्मनाशा नदी में मिल जाती है। <clears throat> अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित जिलों में सर्वाधिक वन क्षेत्र प्रतिशत वाला जिला कौन है? चंदौली, पीलीभीत, मिर्जापुर और चित्रकूट। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला है, आपको बताना है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा इन विकल्पों में से दोस्तों चंदौली सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला है, लेकिन आईएसएफआर 2021 की रिपोर्ट के अनुसार अगर जो उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिलों में देखा जाए तो पहले स्थान पर सोनभद्र है, दूसरे स्थान पर चंदौली है और तीसरे स्थान पर चित्रकूट है। तो इसमें सोनभद्र ऑप्शन दिया नहीं है आपका, तो इसलिए चंदौली सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला हो जाएगा उत्तर प्रदेश का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही सुमेलित कौन सा है? देखिए, कागज का, कागज सहारनपुर सही सुमेलित है, खेल का सामान मथुरा सुमेलित नहीं है, माचिस चित्रकूट ये भी नहीं सुमेलित है और लकड़ी के खिलौने आजमगढ़ नहीं सुमेलित है। तो इसमें कागज़ का प्रमुख केंद्र सहारनपुर है, ऑप्शन ए आपका सही सुमेलन है। दोस्तों, खेल के सामान के लिए आगरा और मेरठ, माचिस के लिए बरेली और लकड़ी के खिलौने के लिए लखनऊ और वाराणसी प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा था? तो उत्तर है दोस्तों, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत का चौरानबेवां स्थान था, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। और 2019 में ये 102वें स्थान पर था, लेकिन वर्तमान में जो 2021 की रिपोर्ट है इसमें भारत की स्थिति और ख़राब हो गई है। 2021 में ये 116 देशों की सूची में 101वें स्थान पर आ गया है और भारत की अपने पड़ोसियों से भी खराब स्थिति है। तो कुल मिलाकर वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में चौरानबेवां स्थान और 2021 में 101वां स्थान है। अगला प्रश्न है, जुलाई 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस रेलवे स्टेशन के ऊपर देश का प्रथम फाइव स्टार होटल का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन है Chhatrapati Shivaji terminal Mumbai, Gandhinagar railway station, Anand Vihar railway station और या फिर चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर हो जाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गांधीनगर रेलवे स्टेशन के ऊपर फाइव स्टार होटल का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी आईओसी, आईओसी द्वारा देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया जा रहा है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, ये मथुरा जिले में स्थापित किया जा रहा है उत्तर प्रदेश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट।
अगले प्रश्न पर आते हैं, किस राज्य सरकार द्वारा कोरोना से अनाथ होने वाले बच्चों की सहायता के लिए मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना का शुभारंभ किया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा 30 मई 2021 को देखिए मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना का शुभारंभ किया गया और इसके अंतर्गत लाभार्थियों को प्रतिमाह चार हजार रुपये दिए जाएंगे। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष यात्रा करने वाला सबसे कम उम्र का अंतरिक्ष यात्री कौन है? दोस्तों देखिए, हाँ, इसमें ओलिवर डेमन ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ओलिवर डेमन ये अमेरिकी अरबपति जेस, जेफ बेजोस के रॉकेट न्यू शेफर्ड द्वारा की गई संक्षिप्त अंतरिक्ष यात्रा में शामिल हो ओलिवर डेमन सबसे कम उम्र के अंतरिक्ष यात्री बने। इनकी उम्र मात्र 18 वर्ष है। अगला प्रश्न है, मुगल काल के संदर्भ में राजगामिता कानून के बारे में सही कथन की पहचान कीजिए और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करिए। पहला कथन है कि इसके तहत औरंगजेब ने अपने दरबार में संगीत पर प्रतिबंधी लगाई, सही नहीं है। इसके तहत औरंगजेब ने हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया, ये भी सही नहीं है। और इसके तहत राज्य के खिलाफ विद्रोह करने वाले सरदारों को दंडित किया जाता है, ये भी सही नहीं है। और चौथा है कि इसके तहत किसी अमीर की मृत्यु हो जाने पर उसकी संपत्ति बादशाह की हो जाती थी, तो ये राजगामिता कानून का सही है। दोस्तों, राजगामिता कानून मुगल काल में और किसी अमीर की मृत्यु के पश्चात उसकी संपत्ति बादशाह की हो जाती थी और उसकी अधिग्रहित संपत्ति राज्य के बैतुल माल नामक अस्थायी विभाग में रखी जाती थी। और दोस्तों, औरंगजेब ने इसमें सुधार किया कि केवल उन्हीं अमीरों की संपत्ति जब्त की जाए जिन पर राज्य का बकाया हो। तो इसमें सही उत्तर राजगामिता कानून के बारे में ऑप्शन डी हो जाएगा, केवल चार आपका सही है। अगला प्रश्न है, मुगलकालीन प्रशासन के संबंध में चाकला नामक इकाई के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन का चयन करिए। तो देखिए यहाँ पर कथन है दोस्तों, देखिए कि जहांगीर के शासनकाल में चाकला नामक इकाई की स्थापना की गई, सही नहीं है। औरंगजेब के शासनकाल में इसकी स्थापना की गई, सही नहीं है। और तीसरा है इसका, इस इकाई की स्थिति सरकार और परगना के बीच की थी, तो ये आपका सही है। और चौथा है कि यह इकाई सरकार के समतुल्य थी और सरकार पर नियंत्रण और संतुलन स्थापित करती थी, तो ये भी सही नहीं है। दोस्तों चाकला नामक इकाई के बारे में केवल तीन आपका सही है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए चाकला की बात यह है कि आप देख सकते हैं दोस्तों, मनसबदारी व्यवस्था को मुगल साम्राज्य का इस्पाती ढांचा माना जाता था और शाहजहां ने अपने शासनकाल के बीसवें वर्ष में मनसबदारी व्यवस्था में महाना व्यवस्था का विकास किया था। और यहाँ पर चाकला जो है सरकार और परगना के बीच चाकला इकाई की स्थापना शाहजहां के शासनकाल में की गई थी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें जो विकल्प आपके दिए हैं कि इस इकाई की और शासनकाल में औरंगजेब और जहांगीर के शासनकाल में नहीं बल्कि शाहजहां के शासनकाल में, ऑप्शन डी केवल तीन आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, मुगलकालीन मनसबदारी व्यवस्था के बारे में सही कथन की पहचान कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का आपको चयन करना है। देखिए, मशरूत प्रणाली की शुरुआत जहांगीर द्वारा की गई और दूसरा है शिसमाहा और सिमाहा जागीर का विकास औरंगजेब ने किया था। तो दोस्तों, दोनों ही कथन आपके सही नहीं हैं। इसका कारण ये है कि मनसबदारी व्यवस्था को मुगल साम्राज्य का इस्पाती ढांचा, शाहजहां ने अपने शासनकाल के बीसवें वर्ष में मनसबदारी व्यवस्था में महाना व्यवस्था विकसित किया और इसके अंतर्गत उसने मनसबदारों को वेतन दिया, जिसे शीशमाहा जागीर और सीमाहा जागीर कहा जाता था। शीश महाजागीर जहां से राजस्व वसूली की दर आधा थी और सीमाहा जागीर से एक चौथाई राजस्व वसूला जाता था। औरंगजेब ने अपनी मनसबदारी व्यवस्था के अंतर्गत मशरूत प्रणाली का विकास किया, जिसके तहत किसी अभियान या विद्रोह के समय बिना जात पद में वृद्धि किए सवार संख्या में वृद्धि की जा सकती थी। तो मशरूत प्रणाली जहांगीर द्वारा नहीं बल्कि औरंगजेब द्वारा शुरू की गई और सिसमाहा और सिमाहा जागीर का विकास ये दोस्तों शाहजहां ने किया था। तो दोनों ही कथन आपके सही नहीं हैं, उपर्युक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है अकबर की मनसबदारी व्यवस्था के बारे में सही कथन आपको बताना है। कथन एक है कि अकबर की मनसबदारी व्यवस्था मध्य एशिया से प्रभावित थी, ये आपका सही है। अकबर ने मनसब में जात जोड़ा, ये सही नहीं है। दोस्तों आप जानते हैं कि अकबर के शासनकाल में चालीसवें वर्ष में मनसब ने मनसब में सवार पद को जोड़ा गया था, जबकि जात पद मनसबदारी व्यवस्था शुरुआत से ही चल रही थी। तो देखिए केवल एक आपका सही होगा, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न भी मुगल काल से संबंधित है। मुगल कालीन जागीरदारी व्यवस्था के विषय में सही कथन की पहचान कीजिए। अलतमगा जागीर की शुरुआत अकबर ने की थी, ये सही नहीं है। और दूसरा कथन है कि शाहजहां ने जागीरों में इजारेदारी यानी ठेकेदारी की व्यवस्था को शुरुआत की, तो ये आपका सही उत्तर है। दोस्तों अल्त अलतमगा जागीर जो अलतमगा जागीर की शुरुआत जहांगीर द्वारा की गई थी, अकबर द्वारा नहीं। तो इसमें देखिए केवल दो केवल दो आपका ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। जागीरों में ठेकेदारी प्रणाली की शुरुआत शाहजहां ने की थी, हालांकि ये व्यवस्था कृषकों के लिए अभिशाप सिद्ध हुई थी। अगला प्रश्न है कि ई संजीवनी किससे संबंधित है? तो उत्तर है दोस्तों ई संजीवनी टेलीमेडिसिन आधारित, वेब आधारित टेलीमेडिसिन समाधान है, तो ऑप्शन बी आपका सही सुमेलित है। ई संजीवनी वेब आधारित टेली मेडिसिन समाधान है जिसकी शुरुआत 2021 में की गई है। अगला प्रश्न सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कोड के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है आपको। देखिए दोस्तों, सहज बिजली हर घर योजना ये 2017 में शुरू की गई। इसके अलावा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2016 में, जल जीवन मिशन आपका ये 2019 में और प्रधानमंत्री आवास योजना 2017 में। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, तीन एक चार और दो सही सुमेलन है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। सूचकांक और रिपोर्ट तथा उनको जारी करने वाले संगठन, इसमें से सही उत्तर का चयन करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हाँ, ये आप देख सकते हैं कि विनियामक गुणवत्ता सूचकांक विश्व बैंक के विश्व शासन संकेत का हिस्सा है, ये नीति आयोग द्वारा नहीं जारी किया जाता है। विश्व विधि, विश्व विधि सूचकांक जो है ये आप देख सकते हैं कि हाँ, इसमें क्या है, विश्व विधि का न्याय सूचकांक, विश्व न्याय परियोजना, ये सही आपका सुमेलित है। और इसके अलावा ease of doing business report विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। तो केवल दो और तीन आपका सही उत्तर है, ऑप्शन बी सही सुमेलन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बजट पुराना बजट है, 2021-22 के बजट में किस ऊर्जा मिशन को शुरू करने का निर्णय वित्त मंत्री ने लिया था? तो ये था दोस्तों हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन को शुरू करने का निर्णय वित्त मंत्री द्वारा लिया गया था। अगले प्रश्न पर आते हैं, उज्ज्वला योजना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों देखिए, इस योजना को 1 मई 2016 को शुरू किया गया था और अब तक लाभान्वित परिवारों की संख्या 8 करोड़ तक पहुंच चुकी है। और दूसरा है कि बजट 2021-22 में 1 करोड़ अतिरिक्त लाभार्थियों तक इसका विस्तार किया गया। तो दोनों ही कथन आपके सही हैं, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, एक और दो दोनों। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, सूची एक का सुमेलन सूची दो से करना है आपको। इसमें कांग्रेस अधिवेशन और उनकी प्रमुख बातें इसमें शामिल हैं। देखते हैं, देख, देखिए दोस्तों, फैजपुर अधिवेशन 1936 में क्या शामिल किया गया? तेरह सूत्री अस्थायी कृषि कार्यक्रम घोषित किया गया। हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन 1938 में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया। कलकत्ता अधिवेशन 1928 में कांग्रेस का विदेश विभाग स्थापित किया गया। देखिए, कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस का विदेश विभाग स्थापित किया गया और कराची अधिवेशन में राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम प्रस्ताव पारित किया गया। तो ये आपका सही सुमेलन हो जाएगा, दो एक चार और तीन। देखते हैं, दो एक चार तीन ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, कांग्रेस अधिवेशन और उनकी प्रमुख बातों का सुमेलन करना है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए, वाराणसी अधिवेशन 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले को विपक्ष के नेता की उपाधि दी गई थी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, वाराणसी अधिवेशन 1905, इसमें गोपाल कृष्ण गोखले को दोस्तों विपक्ष के नेता की उपाधि दी गई थी, तो आपको दूसरा हो जाएगा। कलकत्ता अधिवेशन 1917 में कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष निर्वाचित हुई थी। और कानपुर अधिवेशन 1925 में दोस्तों देखिए कांग्रेस अधिवेशन 1925 में आप देख सकते हैं कि प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष और काकीनाडा में 1923 में अबुल कलाम आज़ाद सबसे कम उम्र के कांग्रेस अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। तो सही उत्तर दो एक चार तीन इसमें भी हो जाएगा। ऑप्शन देखते हैं, दो एक चार तीन ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला है कि बैंकों से जमाकर्ता द्वारा अपनी जमा राशि के अतिरिक्त धन निकालना ओवरड्राफ्ट कहलाता है। दूसरा, ऐसे फंड जिनके माध्यम से सरकारी सिक्योरिटी में निवेश किया जाता है उन्हें एम्बार्गो कहते हैं। और मूल्यवर्धित कर के प्रथम प्रतिपादक मारिस फारे और कार्ल सूप थे और मूल्यवर्धित कर को एफ वन सीमेंस ने विकसित किया था। तो इसमें से सही क्या है? सही है कि बैंकों से जमाकर्ता द्वारा अपनी जमा राशि के अतिरिक्त धन निकालना ओवरड्राफ्ट कहा जाता है। अन्य जो कथन है ये आपके सही नहीं हैं। दोस्तों देखिए, मूल्यवर्धित कर का विकास मारिस फारे और कार्ल सूप ने किया था और इसके प्रथम प्रतिपादक एफ वन सीमेंस थे। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है दोस्तों यहाँ पर फेमा अर्थात फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 का उद्देश्य विदेशी मुद्रा बाजार में लेन देन को उदार बनाना और देश में विदेशी मुद्रा बाजार के समुचित और सुव्यवस्थित विकास को प्रोत्साहित करना है। दूसरा है कि इसने फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1973 का स्थान लिया और 1 जून 2000 से प्रभावी हुआ। और तीसरा है कि विदेशी मुद्रा क्रय विक्रय अर्जन और खर्च पर सर्वप्रथम डिफेंस रूल उन्नीस सौ उनतालीस के अंतर्गत नियंत्रण लगाया गया था। तो इसमें दोस्तों तीनों ही कथन आपके सही हैं, एक दो तीन, ये तीनों ही कथन सही हैं फेमा के बारे में आप देख सकते हैं। तो ये आपका जो सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ये तीनों ही कथन आपके सही हैं, एक दो तीन। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसी देश का भुगतान संतुलन एक निश्चित समयावधि में उस देश द्वारा आयातित और निर्यातित वस्तुओं के मौद्रिक मूल्य का विवरण होता है। और दूसरा है किसी देश का व्यापार संतुलन एक निश्चित समयावधि में उस देश द्वारा किए गए वस्तुओं और के आयात और निर्यात के साथ सेवाओं के आयात निर्यात, हस्तांतरण, भुगतान और ऋणों तथा परिसंपत्तियों के हस्तांतरण का लेखाबद्ध विवरण है। तो दोस्तों इसमें देखिए कथन एक का मतलब होता है व्यापार संतुलन, तो कथन दो भुगतान संतुलन। तो यहाँ पर देखिए दोनों में ही आपको ये गलत परिभाषा दी गई है, तो इसलिए आप देख सकते हैं कि भुगतान संतुलन जो है व्यापार संतुलन का संबंध दृश्य व्यापार से होता है। भुगतान संतुलन में दृश्य व्यापार के साथ साथ अदृश्य व्यापार, ऋणों पर संपत्तियों के अंतर्राष्ट्रीय लेन देन का विवरण शामिल होता है। तो ये दोनों ही कथन आपके सही नहीं हैं, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा, न तो एक और न दो।
अब आइए देखते हैं दोस्तों इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, भारत में किस वर्ष व्यापार संतुलन घाटे में नहीं रहा है? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर या उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर? तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, देखिए अब तक दो बार भारत का व्यापार संतुलन घाटे में नहीं रहा है। एक तो उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में जहां एक सौ चार करोड़ रुपए का, वहीं उन्नीस सौ देखिए उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में उनहत्तर करोड़ रुपए का आधिक्य व्यापार शेष रहा है। तो दो वर्ष ऐसे रहे हैं जिसमें भारत का व्यापार संतुलन घाटे में नहीं रहा है, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर और उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा और अन्य परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये प्रश्न स्तरीय प्रकार के थे, आप इनको तैयार कर लीजिएगा। परीक्षाओं में इनसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।